Hello friends, welcome back. I am VivekSinghal from TradingWithVivek.com और आज हम बात करने वाले हैं bajaj finance के बारे में। bajaj finance एक प्रोमिनेंट कंपनी है, हम सब जानते हैं, और मैनेजमेंट अच्छी है, लगातार ग्रोथ दिखाती है और इस तरह के स्टॉक्स में बहुत ज़्यादा फंडामेंटल एनालिसिस को बार-बार करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जब चीज़ें कुछ मीन्स बेकार नज़र आएँ तो, तो उसको किया जाए, अदरवाइज जब एक अच्छी ग्रोथ वाली कंपनी है तो है। आ, अब इस ऐसे में जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, खासतौर से ऐसी मार्केट में जब मार्केट ना तो ऊपर जा रही है ना ही नीचे जा रही है, तो ऐसी रेंज बाउंड मार्केट में किस तरीके से ट्रेड किया जाए। यहाँ पर आ, आ, फिर से मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ bajaj finance का, जहाँ पर अगर एक कंपनी रेंज बाउंड है और लगातार फाइनेंशियल्स इंप्रूव हो रहे हैं, तो ध्यान से समझना, here there are two points. Number one, company is trading in a range, and second, financials means net profit is improving over and over, uh, every quarter. तो यहाँ पर uh, हम सेम uh, एग्जांपल लेते हैं। मैंने इसको लेकर एक वीडियो भी बनाई थी, अगर आपको याद हो, फोर फाइव डेज पहले। uh, वीडियो का नाम मैंने रखा था रेंज बाउंड ट्रेडिंग स्ट्रेटजी। तो uh, उसको लेकर मैंने यस्टरडे भी वीडियो बनाई रिलायंस इंडस्ट्रीज को लेकर कि रिलायंस इंडस्ट्रीज भी सेम तरह का पैटर्न बना रहा है और ऐसे में ये कहीं ना कहीं मुझे फील होता है कि अलग-अलग तरह की मार्केट में जैसी रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से मैं आपके सामने एग्जांपल्स लेकर आऊँ जिससे आप अपनी लर्निंग को अच्छा कर सकें। तो यहाँ मेरी किसी तरह की रिकमेंडेशन नहीं है, आ, पूरी तरीके से ये एक एजुकेशनल वीडियो है। आप इस चीज़ों से सीखो और सीखकर आ, फिर अपने हिसाब से अप्लाई करो। तो यहाँ पर अगर हम फर्दर बात करने लगें और आ, यहाँ चार्ट पैटर्न की बात करने लगे तो चार्ट पैटर्न में जैसे मैंने बताया था रेंज बाउंड में पहले हमें two resistance and two supports ये फाइंड आउट करने की ज़रूरत होती है जो हमारी यहाँ पर मैच करे। अब जैसे मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया इसको, सबसे पहले यहाँ पर ये एक रेसिस्टेंस है क्योंकि ये एक रेंज है। रेंज हमेशा रेसिस्टेंस या सपोर्ट जो भी हम आ, हमारे चार्ट पैटर्न पर नजर आए वो उसको हम बना सकते हैं। तो आ, ये फर्स्ट सपोर्ट है, उसके बाद में यहाँ से ऊपर गया, यहाँ पर ये एक रेंज बनी, तो आ, ये हमारा फर्स्ट रेसिस्टेंस है। उसके बाद में सेकंड जो रेसिस्टेंस है वो तब तक काउंट नहीं होगा जब तक वो पहले एक बार जो पहले सपोर्ट थी उसको टच ना कर दे। तो जब यहाँ पर सेकंड सपोर्ट यहाँ पर टच की, उसके बाद वापस से सेम लेवल पर जाएगा जहां पहले रेसिस्टेंस था, तभी हम उसको काउंट कर सकते हैं। So this was the second one. उसके बाद में यहाँ पर आया ये थर्ड थर्ड सपोर्ट और यहाँ पर आया थर्ड रेसिस्टेंस। अब थर्ड रेसिस्टेंस के बाद में here it is available at the fourth support again. तो यहाँ पर डबल के बदले तीन तीन चीजें पहले से हो चुकी हैं। So stock price had started moving up from 5900 to 7600, यहाँ से ऊपर गया तो रेसिस्टेंस पर गया, वहां से ये नीचे आया, फिर उसके बाद में फिर से साथ के साथ इसने रैली ली, ऊपर गया, फिर नीचे सपोर्ट पर आया, फिर से इसने रैली ली और उसके बाद में फिर से नीचे अवेलेबल है।
अब समटाइम सपोर्ट पर आने के बाद क्या होता है, इमीडिएटली प्राइस अप मूव कर जाता है, जैसे यहाँ पर टच किया और वापस से ऊपर चला गया, और समटाइम्स यहाँ पर ये एक टाइम स्पेंड करता है। तो आ, दोनों में से कुछ भी सिनेरियो हो सकता है। आ, ऐसे में आ, अगर हमने से फॉर एग्जांपल इस ट्रेड को यहाँ नहीं लिया, इस पर्टिकुलर प्राइस पर आ, ट्रेड को नहीं लिया जब इसने सपोर्ट को टच किया, and we got some money to invest at this level, means after two three months, two months, तो ये एक फर्दर अपर मींस एक एक बेटर सिचुएशन है कि यहाँ पर प्राइस करेक्शन भी हो गया, प्राइस करेक्शन मींस प्राइसेस नीचे आ गए, और टाइम करेक्शन भी हो गया, मींस नीचे आने के बाद में एक ही रेंज में प्राइस कंसोलिडेट भी हो गया। तो यहाँ पर दो तरह की करेक्शंस होती हैं, one is called the price correction, second is the time correction. तो दोनों हो जाएं तो और अच्छी बात है, और इस पीरियड में अगर फाइनेंशियल्स इंप्रूव कर जाएं तो वो मैंडेटरी है। कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि यहाँ पर फाइनेंशियल्स की सिचुएशन इंप्रूव नहीं हुई और हम यहाँ पर रेंज बाउंड ट्रेडिंग करने लगे। अगर फाइनेंशियल्स की सिचुएशन इंप्रूव नहीं हुई है, ध्यान रखना इस बात को, तो स्टॉक प्राइस यहाँ पर सपोर्ट बनाने के बाद में फर्दर नीचे जा सकता है अगर फाइनेंशियल्स इंप्रूव नहीं हुए। लेकिन अगर फाइनेंशियल्स इंप्रूव हुए हैं तो जो ट्रेडर्स एंड इन्वेस्टर्स पहले यहाँ पर सपोर्ट ले रहे थे वो उसको और नीचे नहीं जाने देंगे। बड़ी सिंपल सी बात है कि पहले हमें एक्स रुपी के बदले वाई मिल रहा था, अभी एक्स रुपी के बदले वाई प्लस मिल रहा है। तो यानी कि जो अंडरलाइंग कंडीशंस हैं, अंडरलाइंग सिचुएशंस हैं, वो इंप्रूव हुई हैं, तो ये एक प्लस पॉइंट है यहाँ पर। तो अब यहाँ पर third time means now currently stock price again came down at the same level, जहां पर पहले वन, टू एंड थ्री तीन बार सपोर्ट लेकर ऊपर बाउंस कर चुका है। फोर्थ टाइम यहाँ पर आया, ऊपर गया, फिर से नीचे आया और अभी आज फिर से इसने जाना शुरू किया। तो जब ये आज फिर से जाना शुरू कर रहा है तो ये एक अपॉर्चुनिटी मेरे हिसाब से है कि हम इसको बाय करें और बाय करके इस एग्जाम्पल के बेस पर जो हमारा रेसिस्टेंस है वहां तक रखें। अब रेसिस्टेंस पर पहुंचने के बाद में फर्दर वहां पर देखेंगे कि किस तरह का चार्ट पैटर्न डेवलप होता है। लेकिन ये चार्ट पैटर्न अपने आप में जो रेंज बाउंड ट्रेडिंग है ये एक्सीलेंट तरीका है पैसा कमाने का। अब जैसे करंट प्राइस से लेकर अगर ये रेसिस्टेंस तक जाता है तो हमारा करीब करीब 25% यहाँ पर गेन बनता है, twenty four twenty four point eight seven percent, इसको ठीक से लगा लेंगे तो 25%, तो 25% कम नहीं होता। और जनरली कितना टाइम लेता है ये, अब इस बात को भी एक बार देखते हैं। अगर यहाँ पर प्राइस करेक्शन के बाद यहाँ से अप मूव करना शुरू करे तो बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता। जैसे हम प्राइस करेक्शन के बाद अप मूव की बात करने लगे तो 41 डेज लिए, यहाँ price correction sorry time correction के बाद अप मूव करना शुरू करे तो 41 डेज लिया, यहाँ टाइम करेक्शन हुआ ही नहीं, प्राइस करेक्शन से सीधा सीधा ऊपर चला गया, then this is only 27 days. यहाँ पर पहले प्राइस करेक्-, प्राइस करेक्शन हुआ, नीचे आया प्राइस, फिर टाइम करेक्शन हुआ, कंसोलिडेट हुआ, फिर चलना शुरू किया। तो जब इसने वापस से चलना शुरू किया, से फॉर एग्जांपल यहां से चलना शुरू किया, तो इसने बहुत ज्यादा टाइम नहीं लिया, फिर सिर्फ 30 डेज लिए। अभी भी सेम यहाँ पर सिचुएशन है। यहाँ भी अगर आप देखोगे, मैं वापस से सारी ड्राइंग रिमूव करता हूं और एक बार फिर से यहाँ पर लाइन क्रिएट करता हूं जिससे आपको और अच्छे से चीजें समझ में आ जाएं, तो आप ध्यान से समझना। इससे पहले यहां पर आपको बिल्कुल सेम सिनेरियो नजर आता है, यानी कि नीचे इस प्राइस पर आया, थोड़ा सा नीचे आया, ऊपर की तरफ गया वापस से बाउंस करके, फिर नीचे आया और फिर यहां से निकलना शुरू किया। यहां भी अगर आप देखोगे तो सेम सिनेरियो है, पहले यहां पर टच किया, टच करने के बाद में स्टॉक प्राइस नीचे आया, स्टॉक प्राइस नीचे आने के बाद में ऊपर गया, ऊपर आने के बाद में फिर से नीचे गया और अभी यहां से इसने बाउंस करके निकलना शुरू किया। So this candle is actually equal to this candle, similar to, not equal to, similar to this candle. और इस कैंडल के बाद यहां से रिजल्ट क्या निकले, हम हम सबको पता है कि इमीडिएटली इसने यहां से शूट अप किया और यहां से निकलने के बाद में इसको रेसिस्टेंस तक जाने में it took only thirty days. thirty days ये सैटरडे संडे मिलाकर है, अदरवाइज तो 20 ट्रेडिंग डेज लिए, 20 बार्स मींस 20 ट्रेडिंग डेज और 30 डेज इसने पूरे लिए। अभी बिल्कुल सेम सिनेरियो है, यहां पर एग्जैक्टली सेम पैटर्न बनता है। तो यहां पर भी जो आ, मेरी आ, यहां से मीन्स अगर सेम चीजें रिपीट होती हैं वापस से तो थर्टी फोर थर्टी डेज में वापस से ट्वेंटी फाइव परसेंट बनाने का पैसा बनाने का तरीका है। और आ, ये मीन्स इतना पैसा आ, किसी को भी बुरा नहीं लगता, ये बहुत अच्छा पैसा है और ग्रेट कंपनी है, अमेजिंग कंपनी है, ट्रेंड में बार बार इसी तरीके से आ, एक रेंज में ट्रेड करती है। और अगर फाइनेंशियल्स की बात करने लगे, जब इसने जून 21 में यहां से उठ के जाना फर्स्ट टाइम शुरू किया था और सेकेंड टाइम इसने यहाँ पर मार्च 22 में किया, उसके बाद में फिर इसने जुलाई 22 में किया और अभी ये ट्वेंटी फोर्थ मीन्स अप्रैल ट्वेंटी थ्री में कर रहा है। तो जून 21 से लेकर अब तक क्या इंप्रूवमेंट आई, हम एक बार अगर इस बात को देखने लगे तो जून 21 से यहाँ पर इंप्रूवमेंट नजर आती है। जून 21 मीन्स मार्च 21 के रिजल्ट्स, तो 4420 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट था, जो अभी 10,769 करोड़ हो गया है, यानी कि net profit is more than double. और कंपनी की लगातार हायर नेट प्रॉफिट का यहाँ पर ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। तो जब नेट प्रॉफिट यहाँ पर डबल हो जाए और लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स अगर आप देखो तो 3000 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट है। 3000 करोड़ को अगर फोर टाइम से भी मल्टीप्लाई करें, कीपिंग इन माइंड कि ये कंपनी लगातार 3000 करोड़ तो पोस्ट करेगी ही, तो ये 12000 करोड़ बैठता है और 12000 करोड़ 4400 के कंपैरिजन में यहाँ पर थ्री टाइम्स हो जाता है। एक और पॉइंट, अगर हम अब से जून 21 की बात करने लगे, जून 21 में जो अपना ग्रोस एनपीए था that was 2.96%, जो अभी कम होकर 1.14% है। और जून 21 में नेट एनपीए वाज 1.46%, जो अभी कम होकर 0.41% है। तो आ, सभी फ्रंट से आ, जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं चार्ट की, आ, जब ये इस रेंज में आ, इसने स्टार्टिंग की जून 21 से लेकर अब तक हर तरीके से इसने यहाँ पर इंप्रूवमेंट दिखाई है बिजनेस में, फाइनेंशियल्स में, और चार्ट पैटर्न्स ने यहाँ पर बार बार अपने आप को प्रूव किया है कि पहले भी तीन बार यहाँ पर इस तरीके से प्रॉफिट बुक किया जा चुका है, वन टू एंड ये थ्री और अभी यहाँ से ये इस तरीके से फोर। तो यहाँ मैंने इस तरीके से इसलिए किया कि जैसे ही टच किया, सपोज हमने तब भी परचेज किया होता, जैसे ही टच किया तब भी परचेज किया होता, तो भी हम यहाँ पर एक अच्छा खासा पैसा यहाँ पर कमा सकते हैं। तो इन सब चीजों के लिए क्या करना है, अब बात ये आती है विवेक भाई आप इस तरह की चार्ट पैटर्न से फाइंड आउट कैसे करते हो, आप करते क्या हो? जब मैं बहुत बार चीजों को सिखाता हूँ और बार बार ये कहता हूँ कि आप चार्ट्स के ऊपर ज्यादा टाइम बिताओ, तो काफी बार ये क्वेश्चन आता है विवेक भाई आप बता दो ना, आप करते तो हो। तो आप बता दो आप करते तो हो, ये चीज तब तो समझ में आती है जब हमारे पास बिल्कुल भी टाइम ना हो। लेकिन अगर हमारे पास टाइम है और उसके बावजूद भी हम चार्ट पैटर्न्स को एनालाइज करने पर यहाँ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हैं, तो ये एक गलत बात है। यहाँ पर इस तरह की फाइंडिंग्स करने के लिए हमें हमें टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। टाइम स्पेंड करने के लिए टाइम मैनेज करना पड़ेगा। टाइम मैनेज करने के लिए हमें स्टेबल माइंड रखना पड़ेगा। Again I am repeating the same thing. उसके लिए हमें तन मन धन तीनों का ध्यान रखना पड़ेगा और इसके लिए अगेन टाइम मैनेज करना पड़ेगा। <laughs> तो यहाँ ये चीजें एक दूसरे को पूरा करती हैं। यहाँ पर कोई भी चीज दूसरे के बिना पूरा नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल आईज तभी हम मीन्स आईज की इंपॉर्टेंस है, ईयर की भी इंपॉर्टेंस है, नोज की भी इंपॉर्टेंस है, माउथ की भी इंपॉर्टेंस है, हैंड्स की भी इंपॉर्टेंस है, लेग्स की भी इंपॉर्टेंस है। ऐसा नहीं कह सकते कि यार हैंड्स के बिना काम चल जाएगा, लेग्स के बिना काम चल जाएगा, आईज के बिना। मीन्स अगर एक भी इनमें से किसी के पास नहीं है तो लाइफ में पूरा शरीर ऑलमोस्ट यहाँ पर पूरे जीवन को निर्वाह करने के लिए इनकैपेबल होता है, तो वो नहीं कर पाता। इसी तरीके से मार्केट है। मार्केट में हमें बिजनेस भी ध्यान रखना है, हमें फाइनेंशियल्स भी ध्यान रखने हैं, हमें यहाँ पर टेक्निकल्स भी ध्यान रखने हैं, हमें यहाँ पर टाइम भी देना है, हमें हम्बल भी होना है, हमें यहाँ पर गैम्बलिंग से भी बचना है। आ, तो ये इन सब चीज़ों का ना एक कॉम्बिनेशन है। और जब हम ईश्वर से इन सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन मांगते हैं एक शिद्दत के साथ, अच्छे से भगवान की भक्ति में रह के, और तब पैसा कमाते हैं, तो पैसा भी आता है, भक्ति भी आती है, रेस्पेक्ट भी आता है, घर पे भी शांतिपूर्ण माहौल रहता है और अपने अंदर सबसे बड़ी सेटिस्फेक्शन रहती है that we are on the right track. तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को साथ में लेकर मार्केट करेंगे ना तो जिंदगी जीने में मजा आएगा, पैसा कमाने में मजा आएगा। ये मेहनत का पैसा होगा, ये ग्रोथ का पैसा होगा। और मैं आपके साथ ये चीज़ें शेयर करता रहूँगा। आपका काम है सीखना, दूसरों को सिखाना, शेयर करना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना। कल फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।